नमस्कार दोस्तों मेरे नामे भरज जेन स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल भरज जेन पर आज के इस वीडियो के अंदर में लोग बात करने वाले हैं टीपी लिंग की तरफ से आने वाले ये C310 मोडल के बारे में एक्चुली ये जो कैमेरा है उसने मुझे काफी अट्रैक्ट किया अपनी तरफ कर दें तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज की इस वीडियो के अंदर कि ये जो कैमेरा है वो कितना इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि मैं अपने इस चैनल के ओपर Electronic Security System और CCTV से related काफी सारे कैमेरा रिव्यू करता रहता हूं तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के इस इंट्रेस्टिंग वीडियो को तो दोस्तों यह है हमारे पास में टेपो का स्मार्ट सिक्योर और इजी वाला कैमेरा वर्ल्स की नंबर वन ब्रेंड यहां पर टिपी लिंग लिखता है और क्लियर यहां पर मेंशन है कि वो नेट्वर्क वाले जो वाइफाई वाले जो प्रोडेक्ट है उसके अंदर वो जो भी वाइफाई वाले जो सिंगल कैमेरा लगाते हैं उसके अकोडिंग वायर्ड और वायरलेस नेट्वर्किंग मतलब यह वाइफाई में भी काम करेगा और अगर आप इसके साथ में Cat6 वाला केबल यूज़ करते हो तो भी यहां पर यह कैमेरा काम करेगा वेदर जो की इको शोव वाला जो डिवाइस है उसके अंदर आप इसको डारेक्ली कनेक्ट कर सकते हैं इसके अलावा सेम इस नाइट विजन बट आवे से आपको मिल जाएगा तुबे ओडियो इसके अंदर मिल जाएगा जो की एक खासियत होती है इस तरह के कैमेरा की लोकल स्टो बेले box को खोल कर देख लेते हैं हम लोग इस box को open करते हैं यहां से खुले आप एक यह कमेरा के अंदर भी सो यहां पर हमें मिलते हैं यह मांटिंग के लिए काप का चिपका दो इसके ऊपर इसक्रू लगा दो इसके लिए हैं दूसरा है हमारे पास में कि user क्विक श्टार गाइड और इसके अलावा एक यह हमारे पास में कैमेरा इसको देखते हैं और मिलता है हमें यहाँ पर एक एड़ेप्टर जो कुछ इस तरह से दिखता है और इसके अलावा हमारे पास में वाटर पूफिंग करने के लिए मतलब की केबल से नहीं जाए इसके लिए है इसके त इतनी चीज़े हैं इसमें तो दूस्तों अभी मैन कैमेरा ओपन करते हैं तो दूस्तों यह है टीपी लिंक का टेपो सी 310 इसका जो वेट है वो करीबन 200-200 ग्राम के आसपास लग रहा है 200 ग्राम के आसपास होगा एप्रॉक्स और यह है इसका कैबल मटेरियल जो है वो प्लास्टिक का है इसको उपन करते हैं यहां से काफी प्यारा सा लूक एकदम छोटा सा इसे लगता है जिसे कोई बर्ड हो यहां पर इसके दोनों पंग हैं सो एक्चली यह वाई-फाई एंटिना जैं इसके और यह है इसका केबल कुछ इस तरह से यहां पर RJ45 यहां पर है हमारा DC 12 वाल्ट इसके बाद मैं माउंटिंग के लिए साथ में दे दिये हैं कम्प्लेटली सो आप इसको कैसे भी माउंट कर सकते हो है पूरा प्लास्टिक का मटेरियल है इसके लावा यहां पर हमें फिलाल दो आया रेलेडिस दिख रही है और क्या है वह एक्चुरी आया रहे हैं फिर नाइट पर केसे काम करेंगा वह भी हम लोग के बाद टेस्ट करेंगे यहां पर स्पीकर की ग्रिल है रिसेट की बटन और मेमरी कार का स्लोट यहां पर दिया हुआ है इसके अंदर मेमरी कार जो 128 GB का लगने वाला था वो यहां पर लगेगा बस काफी अच्छा लूक है अब इसको हम लोग टेस्ट करके देखते हैं पहले इसको कनेक करते हैं कनेक करने के बाद में इसको हम लोग मोबाइल पर अप्लिकेशन डाउनलोड करके सब पुरा प्रोसेस करते लेते हैं फटावट से इसको हम लोग यहां पर कनेक कर लेते हैं और यहां पर हमारे सामने पावर आ चुका है और तब तक हम लोग यहां पर इसकी अप्लिकेशन नमें मिलेगी टिपिलिंग टेपो के नाम से एफ्लिकेशन मिलेगी और 4.60 एंसकी रेटिंग है फटाफट से इसको इिसको इस को इसको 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 इन्स टॉल कर लेते हैं शो एप्लिकेशन डाउनलोड हो गई ऑपन करते हैं पावर अलड ही हमने दे दिया है ध्यान यहां पर आपको एक अकाउंट बना देना है तो यहां पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा टॉन टूवे स्टेफ एरिफिकेशन एट वियर डिवाइस अब हमारे पास में मॉडल नंबर है इसका 310 इसको पर टिक किया वायरलेसली कनेक करना चाह पर टेपो डिवाइस टू टेबलेट और वाई-फाई देख लेते हैं यस फाउंड इट कनेक्ट हुआ सर्चिंग वाई-फाई-फाई नेटवर्क फॉर टेपो डिवाइस मतलब यह जो वह न है उसके साथ में कनेक्ट हो के हमने फ्लेश बेक 400 के साथ में पास्वट डाल कि अब अगर यहां पर आप क्लाउड परचेस करना चाहते हैं तो 30 days के लिए फ्री है और 30 days के बाद में आप इसका चार्ज देख सकते हैं एक बार देख लेते हैं क्या चार्ज करना है निप कि यहां पर आराम से देख सकते हैं क्या-क्या अब को लेचे यहाँ आप ये कैमेरा हमारा विशिरू हो गया यस यह कैमेरा यहाँ पर चालू हो चुका है थोड़ी सी यहां पर देखने के लिए मिल रही है लेकिन इसको एक बार में इसको पर फिक्स करने के बात की हम लोगा यहां तक पहुंच पाएंगे चलिए दोस्तों यहां पर दिखाने की कोशिश करता हूं तो चलते आउट डोर इसको सेट करने के लिए अभी हम लोग आ गए हैं यहां पर उपर टेरेस पे क्योंकि यह आउट्डोर केमेरा है तो इसका आउड़ोर टेस्ट रोना जरूरी है तो अभी फ का देख पा रहे होंगे हमने इसको डारेक्टली लाइव कर दिया है और यह जो स्क्रीन रिकोर्डिंग है उसके थूरू आप यहां पर कंप्लेटली देख पा रहे हैं अब यह थोड़ा सा उल्टा है तो उल्टा है तो इसको मुझे अगर सीधा करना हो तो मैं यहां पर ज रिजल्ट है वो यहां पर देख पा रहे होंगे किस तरह का रिजल्ट आ रहा है हां इतना जरूरे कि थोड़ा सा लेगिंग आएगा आपको क्योंकि यह अभी हम लोग इंटरनेट के थू देख रहे हैं और इंटरनेट के थू जब भी कोई में कैमेरा को दिखा जाता है त और यहां पर आपको यह रिजल्ट थोड़ा सा और इन्हांस करके मिलेगा क्योंकि टू पे था अभी हमने इसको टू के पे कर दिया है और यह देखिए यह फिलाल जो रिजल्ट है वो टू के पे रिकोर्ड हो रहा है और टू के पे आप देख पा रहे होंगे सैम एज इस इसके अंदर तो जो टू वे कम्यूनिकेशन केसा होता है वह हम लोग यहां से देख लेते हैं यह मैंने टॉक पे बटन दबाया और आउट्डोर का साउन में चेक करना है अब यहां पर आप केमरा के सामने देख पा रहे होंगे और यह मेरी वोइस है अगर मैं यहां पर रिव्यू करूँ अगर इस केमरे के बारे में जो इसका स्पीकर है स्पीकर में मुझे इतना मज़ा नहीं आया क्योंकि outdoor camera है तो speaker की quality अच्छी होनी चाहिए थी जो फिलाल हमें इतनी अच्छी नहीं मिली बहुत ही slide सा voice आ रहा है इसको अगर आप यह सोच रहे हो कि नहीं आपको कुछ अच्छे results देखने के लिए मिलेंगे यहां पर यहां पर यहां पर कर सकते हैं इन लोग का फीचर ही है सो अगर आपको microphone के हिसाब से यूज़ करना इस ओके जैसे कि अभी जो आवाज सुन रहे है सो दोस्तों इसके अंदर आपको alarm functions मिल जाते हैं जैसे अभी आप mobile की screen के ओपर देख पा रहे होंगे काफी सारे notification क्योंकि मैं इसके सामने motion कर रहा हूं तो motion के जो notification है वो आपको मिल जाते हैं playback के अंदर आप इसकी जो playback history है वो देख सकते हैं कि आपका क्या कैसे कैसे record हुआ है वो आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा memory card भी फिलाल हमने इसके अंदर लगाया नहीं है बाकी यह जो भी screen clips जो देख रहे हैं वो आप directly mobile से ही हम लोग जो screen recording कर रहा है उसके थ्रूई देख पा रहे हैं बाकी इसके अंदर आप icon location जो normal जो features होते कोई भी camera के वो सब इसके अंदर record कर सकते हैं जैसे status leds है अगर वो आप बंद करना चाते यह वाली जो led आप देख करें अगर वो बंद करना चाते तो भी आप बंद कर सकते privacy zone बना सकते हैं उसके लिए आपको cloud लेना पड़ेगा detection alert है microSD card अगर यूज करते हैं तो inbuilt recording करना शुरू कर देता है advance setting में मिल जाएगी तो advance setting के अंदर हम लोग देख लेते हैं तो बहुत सर वही privacy mode audio record करना है या नहीं करना है power line frequency है और भी बहुत सारी चीज़े हैं जो आप यहाँ पर कर सकते हैं इवन इस camera को आप आपके family member के जाथ पर शेयर भी कर सकते हैं तो यह देखा आपने दीन का व vision कैसा है अभी जो आप result देख रहे हैं यहाँ पर यह है हमारे इसी camera का जबरदस night vision camera बतलब काफी अच्छा result यहाँ पर मैं जैसे कि अभी देख पा रहा हूं काफी clarity है इस night vision के अंदर अगर मैं camera के पास में भी जाता हूं तो यहाँ पर आपको मेरे चेहरे पर whitish कुछ भी नजर नहीं आ रहा होगा मैं बहुत ही करीब खड़ा हूं camera के लेकिन इसके बावजोद भी आप जो मेरा चेहरा है वो अच्छे से read कर पा रहे होंगे so इस तरह का clarity यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है जो काफी बढ़िया है अगर मैं थोड़ा सा दूर भी जाओं तो भी आपको काफी अच्छा result यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा overall में इसकी IR से मैं काफी impressed हुआ हूँ काफी अच्छा IR में यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है 4000 रुपे की range के अंदर यह camera लेना मेरे हिसाब से outdoor अगर आपको use करना है night vision इसको अगर use करना है तो काफी ब खरीच सकते हैं और मेरे हिसाब से तो इसको थमसप है कि आप 4000 में इस तरह का camera वार्थ इट है सो मुझे लगता है कि हमारा आज का जो वीडियो है वो काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करेगा चैनल को सब्सक्राइब करना मत करेगे जाए हिडियो